जैन नमस्कार और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं फाइप माक्स का जो क्विस्टन हमेशा आता है इंगलिस के लिए बोड इग्जाम 2020 के लिए काफी इंपॉर्टेंट है तो आप सभी इस वीडियो को पूरा देखें हम इसमें देखने वाले हैं जैसे प्रोज से जाता है या कोई चैप्टर क्या है उसके बारे में पूछा जाता है तो आए बिदाउट वेस्टिंग मोर्टाइम हम लोग देखते हैं एक एक चैप्टर के बारे में तो देखें पहला जो चैप्टर है हमारा इंडियन सिविलाइजेशन और कल्चर Indian Civilization Civilization and Culture तो सबसे पहले देखना है कि Indian Civilization and Culture के writer कौन है जी तो इसके writer है महात्मा गांधी ठीक है ना महात्मा गांधी इसके writer है और ये महात्मा गांधी इसके writer हो गए और ये chapter है क्या तो थोड़ा आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारा Indian civilization and culture जो है ये एक essay है तो ये आप से दो तरीका से पूछ सकता है question एक तो who is the writer of Indian civilization and culture तो महात्मा गांधी and what is Indian civilization and culture तो you must remember that कि ये एक essay है ठीक है ना ये क्या है essay है ठीक चलते हम अब लोग second chapter पर second chapter हमारा है वारत is my home भारत is my home ठीक है ना भारत is my home जो है आपको ध्यान होना चाहिए कि इसके writer कौन है तो doctor जाकिर हुसेन है कौने जी doctor जाकिर हुसेन है ठीक है और ये है क्या तो ये एक speech है ठीक है ये है क्या बावू तो ये speech है आपको ये भी ध्यान में रखना है ठीक है हमारा पहला chapter Indian civilization and culture एसे था दूसरा speech है ठीक है अब आते हैं chapter number third पर total 11 chapter है आपको हम बता दे प्रोच से तो third हमारा है ये pinch of snuff और इसके सबसे पहला बात कि इसके writer के बारे में हम लोग बात करेंगे तो इसके writer है हमारा मनोहर मालगौनकर मनोहर मालगौनकर ठीक है ना मनोहर मालगौनकर इसके writer है और ये है क्या जी ये pinch of snuff तो आपको ध्यान रखना है ये एक short story है क्या जी एक short story है ठीक है ना तीन chapter के बारे हम लोग समझ लिए अब आते हम लोग fourth chapter I have a dream I have a dream ठीक है ना हला कि आपके books में भी ये दिया हुआ है कि इसके writer बट ये नहीं दिया कौन short story है कौन speech है कौन से है आपके लिए काफी helpful होगा ये याद करने के लिए और हमेशा पूछा जाता है एक बात का ध्यान रखे तो I have a dream का सबसे पहला की writer कौन है जी तो Martin Luther हम ऐसा ह थोड़ा shortcut में लिख दे रहे है Martin Luther King Junior ठीक है ना Martin Luther King Junior है और ये है क्या तो ये भी एक speech है ठीक है ये भी क्या है जी एक speech है आपको ये सारे बात समझ में आना चाहिए ध्यान रखना होगा next ideas that have helped mankind mankind सबसे पहला बात कि इसके writer कौन है जी ideas that have helped mankind to get trained Russell है कौन है जी वर trained Russell है इसके writer और ये है क्या तो ये भी बाबू हमारा एक essay है ठीक है ना ये भी हमारा क्या है एक essay है ठीक ये भी एक essay है इसके writer कौन है वर train or sale है ठीक है ना अगला chapter देखते हैं chapter number 6 chapter number 6 है the artist ठीक है the artist देखे the artist जो chapter है सबसे पहले इसके writer कौन है जी तो सीगा सीगा नोया है इसके writer ठीक है ना सीगा नोया इसके writer है और the artist है क्या तो आपको ध्यान रखना है कि ये हमारा एक short story है ये हमारा क्या है जी एक short story है ठीक है ना आगे चलते हैं हम लोग इधार ही देख लेते हैं next जो आपका chapter है ठीक है chapter number seven ठीक है chapter number seven है a child is born ए चाइल्ड इज बॉर्न तो देखे ए चाइल्ड इज बॉर्न सबसे पहले इसके writer कौन है जी जर्मेन ग्रीर है ठीक है ना जर्मेन ग्रीर है इसके writer आपको थोड़ा ध्यान रखना है writer का क्या कि writer का एकदम fix है कि आएगा ही आएगा और ये ये है क्या तो बाबु ये हमारा एक A से है ठीक है ना यह है क्या जी तो यह हमारा एक A से है ठीक है ना आगे देखते हम लोग चले नेक्स चेप्टर है हमारा चेप्टर नमबर 8 ठीक है ना चेप्टर नमबर जो 8 है आपका how free is the price how free is the price ठीक है ना how free is the price है क्या जी तो आपको ध्यान रखना होगा कि how free is the price भी एक हमारा A से है ठीक है ना यह भी क्या है बाबू एक A से हाह सबसे पले देखिए इसके राइटर का नम क्या है जी how free is the price का तो Dorothy L. Sayers ठीक है आपको ऐसे ही ध्यान रखना है writer name, कोई ये chapter है क्या, ठीक है ना, Dorothy Elsayers है next chapter 9 हमारा है 9 chapter the earth the earth, देखे the earth क्या है जी, तो ये short story है, क्या है जी, एक short story है, और जो the earth के writer का नाम है H.E. Bates है, आपको ध्यान रखना है, H.E. Bates is the writer of the earth ठीक है, next chapter है हमारा India through travelers I India through travelers I देखे, सबसे पहला कि ये है क्या जी, तो India through travelers I, जो है हमारा, ये भी एक essay है, क्या जी, essay है, और इसके writer का यादी नाम का बात किया जा है, तो pulse is buck है, ठीक है ना, pulse is buck, ठीक है, और ये है क्या बावू, तो ये एक essay है, इसके writer है, pulse is buck, and the last chapter, marriage proposal, a marriage proposal, proposal, a marriage proposal, और ये जो आपका marriage proposal है, ये एक हमारा, drama भी कह सकते हैं, अगर drama देखा अप्चन तो drama कहिए, या play comedy भी कह सकते हैं, कभी कभी play comedy भी देता है, तो आपको ध्यान रखना है, कि जो option दे ऐसा नहीं कि दोनों देगा इसके writer कौन है तो इसके writer है एंटो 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 एंटन चिको ठीक है ना एंटन चिको भी इसके writer है ठीक है तो आज का यह हमारा जो वीडियो है काफी important है class 12 के लिए special जो student अभी देने वाले exam ठीक है क्योंकि आपका math of the flowing से भी आता है MCQ में भी पूछ सकता है सारे के सारे chapter से तो I hope कि यह आपके लिए काफी important है सबके लिए तो आप comment करके जरूर बतेए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा ऐसे important वीडियो next session में हम लोग देखेंगे चलिए thank you